Hello guys, welcome to my YouTube channel. Guys, आज का हमारा टॉपिक है difference in earthing and grounding. Earthing और grounding में क्या डिफरेंस है, इन दोनों में क्या अंतर है, इसके बारे में आज हम समझेंगे। काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि Earthing और grounding एक ही है, लेकिन ऐसा नहीं है, इन दोनों में डिफरेंसेस हैं, दोनों के पर्पस अलग-अलग हैं। तो आइए जानते हैं। मैं कोई प्रोफेशनली इलेक्ट्रीशियन नहीं हूँ, लेकिन as a E H S person जितने भी इलेक्ट्रिकल से जुड़े सेफ्टी पॉइंट्स हैं उनके बारे में हमें जानना चाहिए, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। Earthing हम यूज़ करते हैं ह्यूमन सेफ्टी के लिए, यानी जो भी हमारे करंट लीकेज होते हैं उनसे किसी को इलेक्ट्रिक शॉक ना लगे, उसके लिए हम Earthing यूज़ करते हैं। और सेकेंड प्लेस पे जो हमारा grounding है ये इक्विपमेंट सेफ्टी के लिए यूज़ करते हैं, यानी जितने भी हमारे इलेक्ट्रिकल सिस्टम है उसके अंदर जितने भी अप्लायंसेस हैं, आपके टीवी, फ्रिज, आपके साइड पे bending machine, cutting machine, welding machine, wires, इन सब के सेफ्टी के लिए हम grounding यूज़ करते हैं। तो पहला डिफरेंस तो दोनों में ये है। Earthing इलेक्ट्रिक शॉक लगने से और grounding हमारे जितने भी इक्विपमेंट्स हैं उनको डैमेज होने से कैसे बचाता है, कैसे सेव करता है, इसके बारे में समझने के लिए हमें कुछ और पॉइंट समझने होंगे। ये अभी जो आप फिगर देख पा रहे हैं ये सॉकेट है जिसमें हम प्लग इंसर्ट करते हैं। तो आपने देखा होगा जो आपके घरों में सॉकेट यूज होता है, किसी में थ्री पॉइंट्स होते हैं और किसी में फाइव पॉइंट्स होते हैं। हमारे सॉकेट में जो सबसे ऊपर वाला पॉइंट होता है ये हमारा Earthing होता है, और जो हमारे राइट साइड में जो नीचे में पॉइंट होता है ये हमारा फेज होता है, और जो लेफ्ट साइड में हमारे नीचे में है ये न्यूट्रल होता है। तो जो हमारा फेज होता है ये हमेशा राइट साइड में होता है और ये लाइव वायर होता है, यानी इसमें अपना इलेक्ट्रिक सप्लाई होता है। जब भी आप टेस्टर से चेक करेंगे तो आपको केवल इसी में करंट दिखेगा फेज में। जो हमारा न्यूट्रल होता है इसमें कोई करंट नहीं होता, ये जीरो पोटेंशियल होता है। अभी आप यहाँ फिगर में देखिए, हमारे पास एक सॉकेट है और सेकेंड में हमारे पास एक मोटर है। हमें इस मोटर को ऑपरेट करना है यानी चलाना है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा फेज़ है यानी जो हमारा लाइव जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है उससे हम एक वायर कनेक्ट करेंगे मोटर की तरफ और सेकेंड एक न्यूट्रल से कनेक्ट करेंगे। तो ऐसे में क्या होगा, जो हमारा फेज है इधर से हमारा इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होगा और मोटर से होते हुए न्यूट्रल की तरफ चला जाएगा, यानी एक सर्किट कंप्लीट कर रहा है। तो जो हमारा न्यूट्रल है वो हम सर्किट कंप्लीट करने के लिए यूज़ करते हैं, और जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है वो फेज़ से न्यूट्रल की तरफ फ्लो करता है, क्योंकि जो हमारा फेज़ है इसमें इलेक्ट्रिसिटी है ये हाई पोटेंशियल है और जो हमारा न्यूट्रल है ये लो पोटेंशियल है। तो जब भी कोई भी वस्तु होता है वो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो करता है। जैसे कि आप ऊपर फिगर में देखिए, यहाँ पे यहाँ पे दो कंटेनर दिए हुए हैं जिसमें कि वाटर है, एक में ज़्यादा वाटर है और एक में कम वाटर है। और अगर इसे हम पाइप से कनेक्ट करते हैं बीच में तो जिधर ज़्यादा वाटर है उधर से कम वाटर की तरफ फ्लो करेगा। तो ये दिखाता है कि जो हाई पोटेंशियल है वो लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो करता है। तो ऐसे ही ये सर्किट में वर्क करता है। तो फेज का और न्यूट्रल का क्या फंक्शन है, क्या काम है, आप अभी ये समझ चुके हैं। तो अभी हम बात करेंगे Earthing का।
मान लीजिए अभी ये आपका मोटर रनिंग कंडीशन में है, यानी इसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर रहा है, ये वर्क कर रहा है। तो इसके अंदर काफ़ी सारे कॉइल्स होते हैं वायर के, और जो आपने वायर लेके आए फेस से वो भी एक वायर है। तो मान लो इसमें कहीं कट होता है किसी भी वायर में और बॉडी से टच करता है, जो भी हमारा मोटर है वो मेटल का होता है, अगर उसके बॉडी को टच करेगा तो पूरे मोटर में हमारा इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगा। तो ऐसे में कोई गलती से कोई व्यक्ति उसे छूता है तो उसे इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। तो इससे बचने के लिए हम Earthing करते हैं। Earthing के लिए हम मोटर का जो आउटर पार्ट है, जैसे कि मेटल का पार्ट है, इसमें हम एक वायर कनेक्ट करेंगे और इस वायर को हम अर्थ से कनेक्ट कर देंगे, जिसे हम Earthing बोलते हैं। तो Earthing के लिए कुछ स्टैंडर्ड है, जैसे कि आपका तीन मीटर गड्ढा करना है अर्थ में, उसमें आपको सॉल्ट चारकोल डालना है। अब डिपेंड करता है कि आप किस तरह के Earthing कर रहे हैं, पाइप Earthing कर रहे हैं, प्लेट Earthing कर रहे हैं, उस तरह के आपको इसमें मेटल डालना है। Earthing कितने तरह के होते हैं इसके बारे में मैंने पहले वीडियोज़ बनाए हुए हैं, तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। तो ऐसे हमने Earthing कर दिया। अब क्या है, अगर कोई भी करंट लीक करेगा तो डायरेक्ट अर्थ में चला जाएगा। और सेम ऐसे ही जो हमारा सॉकेट है, इसमें जो अपर पार्ट का जो हमारा होल है, जो कि Earthing है, इसे भी हम ग्राउंड से कनेक्ट कर देंगे। तो ऐसे में क्या होगा, कोई भी बंदा अगर इसे टच करता है, जो भी हमारा अप्लायंस है, तो उस बंदे को इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगता है, वो डायरेक्ट अपना जो भी इलेक्ट्रिकल लीकेज है, जो भी इलेक्ट्रिक लीक है, वो हमारे अर्थ में चला जाता है। तो इस तरह से ये ह्यूमन सेफ्टी के लिए हम यूज़ करते हैं। इसके बारे में मैंने पहले भी बनाया हुआ है वीडियो, आप देख सकते हैं। तो अभी हम बात करेंगे Grounding। Grounding क्या है, Earthing आप समझ गए होंगे, अभी हम बात करेंगे Grounding के बारे में। Grounding समझने के लिए इस फिगर पे आप ध्यान दीजिए। ये जो हमारा फर्स्ट है, ये समझ लीजिए कि हमारा पावर स्टेशन है, जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रहा है। वो आपका थर्मल पावर प्लांट हो सकता है, हाइड्रो पावर प्लांट हो सकता है, तो वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रहा है। तो यहाँ से आपका तीन फेज निकलता है, जो कि एलेवन के वी का होता है, यानी एलेवन थाउजेंड के वी। तो यहाँ से तीन फेज हमारा निकलता है, तीनों में इलेक्ट्रिसिटी होता है, ठीक है। उसके बाद आपके गांव में, आपके विलेजेस में, आपके सिटी में ट्रांसफार्मर में आता है, जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी को हम अपने घरों में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो ट्रांसफार्मर में आपके तीन वायर आते हैं, तीन फेज आते हैं। ये आपका एलेवन के वी में आता है, यानी एलेवन थाउजेंड के वी में। और जो यहाँ ट्रांसफार्मर से निकलता है आपके घर के तरफ, वो आपका होता है फोर फिफ्टी वोल्ट, यानी चार सौ पंद्रह वोल्ट। तो जब आपने देखा होगा, जब आपके ट्रांसफार्मर से आपके घर के तरफ ये वायर निकलता है तो एक एक्स्ट्रा वायर भी जाता है, यानी ये जो तीन जो आ रहा है, ये तो आपका तीन जाता ही है घर के तरफ, उसके साथ साथ एक और वायर जाता है जो कि न्यूट्रल बोलते हैं उसे हम। बाकी के तीनों फेज हैं और जो चौथा निकलता है एक्स्ट्रा वो न्यूट्रल होता है। अभी आप यहाँ फिगर में देखिए, ये एक ट्रांसफार्मर है जहाँ से आपके सिटी में सप्लाई होता है इलेक्ट्रिसिटी। और जो पावर हाउस से आता है, आपको पता है जैसे कि थ्री वायर आता है वहाँ से तीन फेज, और यहाँ से चार फेज निकलता है, सॉरी थ्री फेज और एक न्यूट्रल निकलता है। और ये आपका एक विलेज है जहाँ पे वन फिफ्टी हाउसेज हैं, एक जगह फिफ्टी है, सेकेंड फिफ्टी और थर्ड फिफ्टी।
तो जब हम इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेंगे ट्रांसफार्मर से तो ये अलग अलग फेज में करेंगे। यानी सपोज कि फेज ए हम 50 घर में कर रहे हैं, 50 घरों में, सेकंड 50 घरों में और थर्ड 50 घरों में। ऐसा नहीं है कि एक ही फेज से सारे घरों में सप्लाई देंगे, क्योंकि अगर हम एक ही फेज से सप्लाई देंगे तो वहाँ पे वोल्टेज की प्रॉब्लम हो जाएगा, किसी में कम वोल्टेज जाएगा, किसी में ज़्यादा जाएगा और आपके ट्रांसफार्मर पे लोड ज़्यादा हो जाएगा। अब देखिए तीनों फेज तो हमने तीनों घरों में अलग अलग कर दिया, लेकिन जो हमारा न्यूट्रल है ये सभी में एक ही जाता है, यानी एक ही न्यूट्रल से सारे घर कनेक्ट होते हैं। और ये जो न्यूट्रल वायर है हम ट्रांसफार्मर के पास इसे अर्थ कर देते हैं, यानी अर्थ से कनेक्ट कर देते हैं। तो ये अर्थ से कनेक्ट क्यों करते हैं इसके बारे में जानेंगे हम। देखिए जो हमारा ये अर्थ होता है, जो हमारे न्यूट्रल वायर है जिसे हम अर्थ कर रहे हैं, इसमें कोई सप्लाई नहीं होता, ये जीरो वोल्ट का होता है। तो जब भी कभी मान लो कि ज़्यादा सप्लाई आ गया, फोर फिफ्टी वोल्ट से ज़्यादा अगर आता है, तो ये हमारे जितने भी घर में अप्लायंसेस है वो ख़राब हो सकते हैं। तो जब भी हमारे घरों में हाई वोल्टेज होता है, जो एक्स्ट्रा वोल्टेज होता है, वो क्या होता है कि न्यूट्रल के थ्रू अर्थ में चला जाता है, यानी जो भी एक्स्ट्रा चार्जेज हैं वो अर्थ में चले जाते हैं। ऐसे में हमारे जो भी अप्लायंस है वो सेफ रहते हैं। सेकेंड रीज़न है, अगर कभी भी बारिश के समय में बिजली गिरता है तो मान लो कभी वायर पे बिजली गिर गया, तो बिजली में काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल होता है, काफ़ी हाई इलेक्ट्रिसिटी होता है, तो ऐसे में आपके वायर्स, आपके घर के अप्लायंसेस सारे डैमेज हो जाएंगे। तो अगर आपने अर्थ किया हुआ है न्यूट्रल को, तो ऐसे में क्या होता है, जितने भी एक्स्ट्रा जो भी हमारे इलेक्ट्रिसिटी होते हैं जो हमें नहीं चाहिए वो हमारे अर्थ में चला जाता है। तो यहाँ पे जो हम अर्थ करते हैं न्यूट्रल के साथ, इसे हम grounding बोलते हैं। तो यही थोड़ा सा डिफरेंस है earthing और grounding में। ये जो आप यहाँ पे grounding करें ट्रांसफार्मर के पास, ये अपने घर के पास भी कर सकते हैं। आप सिंगल वायर लेके अपने घर के पास भी एक grounding कर सकते हैं और वहाँ से भी आपका जो चेन है, जो सर्किट है, वो कंप्लीट हो जाता है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा earthing क्या है, grounding क्या है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thanks, thank you for watching.